हालो विवर्स वेल्कम बैक टू माई चैनल तो आज 25 दिसम्बर है तो आज हमारो क्रिस्मस इफ है तो आज विश यू वेरी मेरी क्रिस्मस अपनी क्रिस्मस बहुत अच्छे गरब से आप बिता है अपने फैमिली के साथ तो मैं आज आपके लिए औरेंज केक के रेशिपी लाई हूं तो ए मैं इजी प्रोसेस में बनाने की कोशिश कर रही हूं तो चलिए अब हम विडाउन इन इस्टेट चाहे हम लग हमारा रेशिपी स्टाट कर देते हैं नहीं है तो सबसे पहले काम होगा फेल और विवे उदकरनों एक करें हो तो यह के आते क्यूंच आं प्रेखन के लिए उधित आप टाइमर लगा दीजिए 10 मिनिट्स के लिए या फिर 7-8 मिनिट्स लगता है तो सो मैं यह आपर शार एट नाइन मिनिट्स के लिए मैं प्रीट कर लोगी तो स्टार्ट कर लो ठीक है सो मेरे हैं मामामें मामें तो मैं मैं अन लोगों के लीए घ्या रही के लिए ज़िएすごい उब습니다 तो आप ख्यार रखें किंडर कुछ चीजने होना चाहिए तो आप पहरें जबने प्रस आइब शण्ट कर लिंजेए bênहें मिक्स्ण को बना लेंग तो चली अप सुन करते Paige तो सबसे पहले हमें एक लेना है सुमया पर दो एक इस कर रही हूं अब हम इसमें डालेगे सुगर अब देख सकते हैं मैंने यह पर एक कप सुगर लिए तो एक थोड़ा सो कम है एक कप से तुम्हें ज्यादा मीठा नहीं बनाना चाहती हूं इसलिए सो अब जब मैंदे का भी मेजर्मेंट कीजे तो सेम इसी कब में मैं करूगी क्यूंकि इसके मेजर्मेंट अच्छा रहता है अच्छी तरफ से इसको मिलाएगे जब तक हमारा सुगर है वो मेल्ट ना हो जाए देखें बहुत अच्छी अरफ से मिल चुका है चलिए आप हम इसमें डाले गए 50 ग्राम्स अब बटर अच्छी तरफ से मिलाएगे अच्छी तरफ से मिलाएगे आपके पास अगर बटर नहीं हो तो आप क्या होता है आप होई टोयल जो होता है उसमें डाल सकते हैं आप जिस कॉप में आप चीनी डाला था उसी कॉप में सेम एमॉल कर और वाइट ऑल डाल दीजिए इसके अंदर को आप प्रेट हो चुका है आपको वीप सुनाई दिया आप प्रेट आप अप साथ मिल चुका है चलिए आफ हम बाकी ड्राइ इंग्रियंस को इसके साथ मिलाते हैं सबसे पहले हम मिलाने बाले हैं इसमें हमने अंडा दिया हुआ है तो अंडा का फ्लेवर नहीं आए तो इसके लिए हम इसमें डालेगे सिनमान पाउडर इससे क्या होगा थोड़ा अलग सा फ्लेवर आएगा हमारे केक में क्यूंके ओरेंज टेक है तो अपकर हम लगों पर ओरेंज जूस देना परेगा तो मैं यह पर टू ओरेंज का जूस है यह ठीक है और जूस और हमें दाना परेगा ओरेंज टेस्ट तो मैंने इह ओरेंज से हम मैंने निकाला हुआ है तो इससे अच्छे तरवाच से फूश को आएड़ा तो लीजे हम इसको मिला लेते हैं अच्छे तरव से अपने देख सकते हैं और जूस और चैस देने के बाद एक अच्छा साफ फ्रेग्रेंट आ रहा है और कलर भी चेंज हो जया हमारा मिक्स्चर का चलिए अब हम इसमें डालेगे ड्राइ फ्रूट्स चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं ड्राइ फ्रूट्स अब हम इसमें डाल देगे मादे फ्रूट्स चलिए अब हम इसमें डाल देगे मादे के लिए अब मेस्ट मेजर्मेंट होगा अब जिस काफ में आप चीनी डाला हुआ था इसमें सेम काफ अब लीजिए ठीछे उसके पूरा-पूरी एक काफ हमें डानना होगा मैदा अब ज्यादा केक बना रहे तो आप सभी इंग्रेडियंस को डॉबल कर दीजिए अब देख सकते हैं मैंने पूरा का लेया है पूरा एक का अब हम डाल देगे आप हम इसमें डालेगे हाफ टीजपून बेकिंग पाउडर और हाफ टीजपून बेकिंग सोडा अब आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप बेकिंग पाउडर पूरा पूरी एक टेबल स्पून डाल दीजिए अब हम इसको मिला लेते हैं अब इतना विक्स करेंगे केक मिक्स्टर को उतना अच्छा और अच्छा और फ्लापी बलेगे अटका टीजपून अब इतना विक्स करेंगे केक मिक्स्टर बिल्कुल तैयार है बेकिंग बेक होने के लिए तो आप चलिए अब हम बेकिंग मोल्ट को तैयार कर लेते हैं सलीजा मारा बेकिंग मोल्ट आगे अब मैं इसमें थोड़ असा बटर लग दाल दूगे अब चाय तो वाइट वाइल डाल सकते हैं लेकिन आप वाइट वाइटी कीजए क्योंकि जब बेक हो जाएगा केक सो हम वाइट वाइल में कुछ फ्लेवर नहीं डालते तो उसका जब कच्छा फ्लेवर है और अच्छा नहीं लगता है इसलिए हम बटर करें इसका माल कीज़ा है अब मैं इसमें डाल अब मैं इसमें थोड़ा सा मैदा डाल लोगी अच्छा होता है तो तो अब हम इसको अच्छे तरफ से पूरा मोल्ड में लगा देगे तो असानी से हम डी मोल्ड कर सकते है केट उसके लिए यह मैदा लगाना जरूरी है और एक्स्ट्रा पर हम निकाल देगा तो लीजे हमारा प्रेकिंग मोल्ड विल्गल तैयार है चलिए अब हम केक मिक्स्चर को डाल देता है चलिए चलिए अब हम इसको थोरा सा इसा टैप करेंगे अगर इसके अंदर कोई बगल सो तो फट पाएगा चलिए अब हम इसके उपर से थोरा सा ड्राइफूर्स टाल देते हैं चलिए अब हम इसको माइक्रोइक के अंदर डाल लेते हैं तो माइक्रोइक बिल्कुल प्री हीटेट हो गया है तो चलिए अब में इसके अंदर रैक का इसके तमाल चलने वाली हूँ सो मैं यहां पर रो रैक यूज कर रही हूँ ठीक आप हाई रैक भी यूज कर सकते हैं तो अगर आपके पास रैक नहीं हो तो आप रैक का आप डाइरेक्ट भी आप माइक्रोइक मेरा रैक के बज़े से क्या होगा जो केक हमारा बनेगा तो नीचे से भी हीट अच्छी तरफ से में चाड़ो तरफ से अच्छी तरफ से हीट आएगा तो तीक है तो लीजिए आप हम डाल देते हमारा क्रेक्ट मिस्टर अब मैं कॉल्बेक्शन मोड में तीक है इसका जो हीट है वो पहले से फॉंक्शन दिया हुआ है तो आप इसको टाइम मेर लगाऊगी तो आप कॉल्बेक्शन मोड में 180 डिग्री में मैं इसको टाइम दूगी 30 मिनिट्स के लिए अगर जीन लोगों के पास कॉन्वेक्शन नहीं है तो इसको स्टार्ट कर लोग क्या करेंगे ओलोग माइक्रो में 360 डिग्री में इसको बेट करेंगे इसको निकाल लेते हैं तो आप हम 30 मिनिट्स वेट करते हैं और 15 मिनिट्स के इंतजा उसके बाद हम केक को फुलेए तो लीजे हमारा 30 मिनिट्स हो चुका है तो आप हम इसको स्टॉफ कर देगे और इसको ओपन करेंगे चलिए केक को निकाल लेते हैं तो देखिए कितने अच्छे तरफ से अंदर से भी बेख हुआ है नहीं तो एक नाइफ लीजे और इसको सेंटर में ऐसे करके साइए देखिए बिल्कुल क्लीन निकाल आया है इसका मतलब अंदर भी अच्छे तरफ से बेख चलिए आप हम इसको डीमोल्ड कर लेते हैं लेख लेख कर इसको ऐसे बटते हैं चलिए आप के प्टी मोल्ड कर लेटे हैं चलिए दीमोल्ड कर लेए कितना अच्छे दड़ब से निकालाया है तो लीजे हमारा औरेंज केक बिल्कुर तेयार है I hope you have enjoyed this recipe. See you next time.